ग्वालियर से लूट करने का मामला सामने आया है, जहां घाटी गांव इलाके में दो शातिर बदमाशों ने एक लग्जरी कार चालक को हथियार के नोक पर जंगलों में छोड़कर कार और नकदी लूट कर ले गए। वहीं फरियादी मोहना थाना क्षेत्र का है और दोनों आरोपी मोहना से ही कार में सब सवार होकर फरियादी को लूटकर फरार हो गए, जिसके बाद फरियादी ने घाटी गांव थाना पहुंचकर मामले की जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने जांच पड़ताल के दौरान आ, कुछ सी सी टी वी फुटेज भी बरामद किए गए हैं, जिनमें पुलिस को आरोपी नजर आए। वहीं बताया जा रहा है कि मोहना के इरिगेशन कॉलोनी में रहने वाले रामेश्वर खटीक के साथ लूट की वारदात हुई है।
थाना मोहना अंतर्गत एक व्यक्ति की अर्टिगा गाड़ी थी जो कि टैक्सी के रूप में चलाते थे। दो लोगों ने मोहना से शीतला माता मंदिर जाने के लिए उसे किराए पे लिया और जब किराए पे गाड़ी लेकर ये चले तो घाटी गांव के पास इन्होंने ऐसे कट्टा दिखा के अंदर जंगलों में ले गए और फिर उस व्यक्ति को उतार के अर्टिगा लेके चले गए। करीब उसके तीन घंटे बाद ये व्यक्ति घाटी गांव थाने में पहुंचा है, जहां इस पे लूट का प्रकरण इसके रिपोर्ट पे कायम कर लिया गया है दो अज्ञात आरोपियों के विरुद्ध, और इसमें हमारी घाटी गांव की पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम लगी हुई है और सी C T V footage, toll barrier और बाकी अन्य आधारों पर हम प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द हम आरोपियों को गिरफ्तार करें।